हेलो दोस्तों, sociology classes में आप सबका स्वागत है। आज हम डिस्कस करने वाले हैं Ethnicity के बारे में। आज हम कौन सी कौन सी चीज़ें कवर करने वाले हैं ज़रा देख लेते हैं। पहले देखेंगे कि Ethnicity क्या है, what is ethnicity. उसके बाद construction of ethnicity, approaches of ethnicity, कौन सी कौन से थिंकर ने कौन सी कौन सा अप्रोच दिया है, ये सारे चीज़ें देखेंगे। उसके बाद देखेंगे models of ethnicity. Approaches of ethnicity के अंडर में कौन से कौन से थिंकर ने कौन सी मॉडल दिया है। इनमें मेनली हम दो मॉडल को स्टडी करेंगे, एक है बार्थ्स मॉडल और दूसरा है Jenkins मॉडल। ये सारे चीज़ें आज हम डिटेल में कवर करेंगे। अगर आप मेरे क्लास में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक और शेयर कर देना, क्योंकि शेयरिंग is caring. तो चलते हैं, आज का क्लास शुरू करते हैं। यहाँ पर आपको सारे IGNOU के मटेरियल्स मिलेंगे। ये कोई भी एग्ज़ाम आप दे रहे हो, हर किसी एग्ज़ाम के लिए ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि आप सबको पता ही है कि IGNOU के मटेरियल सबसे बेस्ट है। तो चलिए क्लास स्टार्ट करते हैं। पहले देखते हैं कि Ethnicity क्या है, Ethnicity का ओरिजिन कहाँ से हुआ है। The word ethnicity comes from the Greek word ethnos meaning nation. मतलब Ethnicity जो वर्ड है ये ethnic word Greek word ethnos से आया है। इसका मीनिंग है नेशन। किसी नेशन को ही एथनोस कहा जाता है। लेकिन ये नेशन हम जो लिटरल मीनिंग में जिस नेशन को समझाते हैं, एक देश, ये वाला मीनिंग नहीं है। Ethnicity का डेफिनेशन क्या है? Ethnicity refers to a range of situations where there is a sense of collectivity of humans that live and act together. मतलब Ethnicity एक ऐसा सिचुएशन है जहाँ पर हम बहुत सारे लोगों का सेंस ऑफ कलेक्टिविटी होता है, वो लोग एक साथ रहते हैं, एकजुट होकर रहते हैं और वो लोग एक जैसा ही एक्ट करते हैं, मतलब काम करते हैं। उन्हों उनके बीच में एक सेंस ऑफ कलेक्टिविटी होता है, वो लोग इकट्ठे रहते हैं, उनका थिंकिंग एक जैसा होता है, उसको कहा जाता है Ethnicity. Ethnicity क्लास और रेस से थोड़ा डिफरेंट है। अगर मैं बोलूँ क्लास के बारे में, क्लास किसी एक पर्टिकुलर टाइप के लोगों को कहा जाता है, मतलब उनका इनकम का सोर्स एक जैसा होता है, उनका इनकम एक टाइप का होता है। लेकिन Ethnicity में ये नहीं होता है। Ethnicity में वो लोगों का अंदर का जो कलेक्टिवनेस ह्यूमन के हिसाब से वो लोग किस जगह से ओरिजिन हुए हैं, उन लोगों का कैसा रहन सहन है, ये सारे चीज़ों के ऊपर वो लोग ज़्यादा एम्फासाइज करते हैं। इसी तरीके अगर हम रेस की बात करें, रेस होता है एक लोगों का एक जैसा दिखना, उसको कहा जाता है रेस। रेस और Ethnicity में भी थोड़ा डिफरेंस है। आप लोग ये चीज़ थोड़ा दिमाग में रखिएगा कि Ethnicity, रेस और क्लास, ये तीन चीज़ अलग-अलग है। इनको हमें अलग-अलग तरीके से ही कॉन्सेप्चुअलाइज करना होगा, अलग-अलग तरीके से ही पढ़ना होगा। अब देखते हैं Construction of ethnicity, मतलब हमारा Ethnicity किस तरीके से तैयार होता है। Ethnicity कैसे तैयार होता है, इसको जानने से पहले हमें जानना होगा Ethnic group क्या है। Ethnic group का मतलब ये है कि उन लोगों का एक शेयर्ड बिलीफ होना चाहिए, मतलब कोई भी एक चीज़ को वो लोग शेयर्ड करना चाहिए, उनका बिलीफ सिस्टम, थॉट सिस्टम एक ही जैसा होना चाहिए। वो लोग अपने आप में विश्वास कर सके कि उनका जो एंसेस्टर हो या फिर डिसेंट है वो सेम है, मतलब उनका पूर्वज सेम है, वो लोग एक ही जाति से बिलोंग करते हैं। अगर ये उनका थॉट प्रोसेस में होगा तभी उन लोगों को कहा जाएगा Ethnic group. किसी भी Ethnic group को फॉर्म करने के लिए या फिर Ethnicity को फॉर्म करने के लिए ये कलेक्टिवनेस बहुत इंपॉर्टेंट है। उन लोगों का एक जैसा थॉट प्रोसेस होना बहुत ज़रूरी है और उन लोगों को बिलीव होना चाहिए कि वो लोग एक ही इंसान से या फिर एक ही पूर्वज से बिलोंग करते हैं। Ethnicity को, एथनिक जो मेंबरशिप है ये तैयार नहीं होता, ये कोई ग्रुप फॉर्म नहीं करता। एथनिक जो मेंबरशिप है ये ग्रुप के बदले में वो लोग किसी एक ग्रुप, ग्रुप को फॉर्म करने के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस, इम्पोर्टेंट रोल प्ले करते हैं। वो लोग किसी पॉलिटिकल स्फेयर में कोई भी ग्रुप फॉर्म करने के लिए बहुत ज़्यादा काम करते हैं। वो लोग खुद एक ग्रुप नहीं होता है, वो लोग कोई भी ग्रुप फॉर्म करने के लिए बहुत ज़्यादा काम करते हैं और उनका इम्पोर्टेंस बहुत ज़्यादा हो जाता है। हम भी हमारा आज आसपास के बहुत सारे जगहों पर ये चीज़ देख सकते हैं। आप लोग आसपास देखिएगा कि आपके पास भी आसपास भी ऐसे Ethnic ग्रुप्स बहुत सारे होंगे। अगर हम प्राइमरीली पॉलिटिकल कम्युनिटी की बात करते हैं तो फिर पॉलिटिकल कम्युनिटी में Ethnic group का इम्पोर्टेंस बहुत ज़्यादा है। ज़्यादातर जगहों पर Ethnicity के बेसिस पर ही लोग ऑर्गेनाइजेशन क्रिएट करते हैं और वो ऑर्गेनाइजेशन बहुत ज़्यादा पावरफुल होता है क्योंकि उन लोगों में बिलीफ सिस्टम कॉमन होता है, उनका कॉमन बिलीफ सिस्टम, उनका थॉट प्रोसेस सेम होता है, इसलिए वो एक ज-, एकजुट इकट्ठा होकर ही लड़ते हैं। इसलिए पॉलिटिकल स्फेयर में इसको बहुत ज़्यादा इन मोबिलाइज किया जाता है किसी भी चीज़ को पाने के लिए या फिर किसी भी रिवोल्यूशन लाने के लिए या फिर कोई भी डिमांड रखने के लिए।
अब देखते हैं अप्रोचेस टू अंडरस्टैंड Ethnicity, मतलब Ethnicity को समझने के लिए हम कौन सी कौन सी अप्रोचेस यूज़ करते हैं। हम मेनली तीन तरीके का अप्रोच यूज़ करते हैं। Ethnicity क्या है? Ethnicity as a theoretical tool for understanding complex questions of social interaction and political formation. हम Ethnicity को एक थ्योरेटिकल टूल के तरह यूज़ करते हैं हमारा सोसाइटी के कॉम्प्लेक्स अंडरस्टैंडिंग्स को, हमारा सोसाइटी के सोशल इंटरेक्शन को और पॉलिटिकल फॉर्मेशन जो होता है उसको समझने के लिए हमें एक Ethnicity को थ्योरेटिकल टूल के हिसाब से यूज़ करते हैं। Ethnicity को अगर हम समझ पाए तभी लोगों का सोशल इंटरेक्शन का पैटर्न जो होता है, उनका पॉलिटिकल जो फॉर्मेशन होता है, उनके बीच में जो पॉलिटिकल लगाव होता है, वो सारे चीज़ें हम समझ सकते हैं। अगर Ethnicity को हम अच्छी तरीके से नहीं समझ सके तो हमारा पॉलिटिकल फॉर्मेशन भी समझ नहीं आता आएगा और उनका सोशल इंटरेक्शन का जो सिस्टम है वो भी समझ नहीं आएगा। इसलिए आजकल पॉलिटिशियन बहुत ज़्यादा Ethnicity को स्टडी करते हैं। किसी भी जगह पर अपना पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस जमाने के लिए वो लोग Ethnicity का यूज़ करते हैं। आप लोग ये चीज़ टीवी वगैरह में बहुत ज़्यादा देखेंगे, आपने आसपास भी देखेंगे कि आजकल Ethnicity के बेसिस पे ही पॉलिटिकल पार्टीज अपना मोबिलाइजेशन या फिर ग्रुप फॉर्म करते हैं और उनको इलेक्शन लड़ने में सहायता मिलता है। जब भी हम Ethnicity की बात करते हैं तो हम मेनली तीन अप्रोचेस को स्टडी करते हैं। तीन अप्रोचेस के द्वारा ही Ethnicity को समझ सकते हैं। पहला है प्रीमोर्डियलिस्ट अप्रोच, फिर इंस्ट्रूमेंटलिस्ट अप्रोच और आखिर में कंस्ट्रक्टिविस्ट अप्रोच। ये तीनों अप्रोचेस को हम डिटेल में स्टडी करेंगे और इनका जो भी मॉडल है, जिन्होंने जो थिंकर ने इनके बारे में मॉडल दिया है, वो मॉडल भी डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो पहले देखते हैं प्रीमोर्डियलिस्ट अप्रोच। ये अप्रोच क्या कहता है? प्रीमोर्डियलिस्ट अप्रोच कहता है कि हमारा जो बायोलॉजी है, बायोलॉजी ही हमारा एथनिक आइडेंटिटी का फंडामेंटल चीज़ है। मतलब बायोलॉजी के वजह से ही हमारा Ethnicity होता है। बायोलॉजी ही मेन फैक्टर है। हमारा जो जेनेटिक फैक्टर, हमारा जो जियोग्राफिकल फैक्टर, ये सारे फैक्टर ही हमारे लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट रोल प्ले करते हैं किसी भी Ethnicity के लिए या फिर एथनिक आइडेंटिटी के लिए। यहाँ पर हमें मेंशन करना होगा, ज़रा समझना होगा कि हमारा जो क्लोज किन किन ग्रुप है, मतलब हमारा जो लोगों के साथ रिलेशन है या फिर हमारा आत्मीय आत्मीयता जो है, लोगों के साथ जो लगाव है, रिलेशन होता है, ये कैसे होता है, कैसे फॉर्म होता है, ये मेनली हमारा Ethnicity के बेसिस पे ही फॉर्म होता है। अगर हम किसी को अंकल बोल रहे हैं, क्यों अंकल बोल रहे हैं, किसी को भाई बोल रहे हैं तो क्यों बोल रहे हैं, ये सारे हमें हमारी एथनिक आइडेंटिटी की वजह से ही होता है। इसलिए प्रीमोर्डियलिस्ट जो अप्रोच वाले हैं वो लोग बोल रहे हैं कि जेनेटिक और जियोग्राफिकल फैक्टर ही लोगों का एथनिक आइडेंटिटी का मेन रीज़न है। इसी के वजह से Ethnicity को हम अच्छी तरीके से समझ सकते हैं। जो प्रीमोर्डियलिस्ट अप्रोच है, यहाँ पर पेरी वैन बार्गा ने इसको एक्सप्लेन करने के लिए थोड़ा अच्छी तरीके से एक्सप्लेन किया है, उन्होंने समझाने की कोशिश की। उनके हिसाब से Ethnicity क्या है, उन्होंने Ethnicity को डिफाइन करने के लिए कहा था कि comprehensive form of natural selection and kinship connections या प्रीमोर्डियल इंस्टिंक्टिव इम्पल्स। मतलब हमारा जो नेचुरल सिलेक्शन है सोसाइटी, मतलब हमारा जो ये वर्ल्ड है, यहाँ पर हमें नेचुरली सिलेक्ट किया जाता है। हम किसी जगह पर जन्मेंगे कि नहीं जन्मेंगे, ये हमारा नेचर ही सिलेक्ट करता है। नेचुरल सिलेक्शन और किनशिप कनेक्शन ही Ethnicity का मेन बेसिस होता है। हम किस जगह पर जन्मे हैं, किस पूर्वज हमारा, हमारे पूर्वज कौन है, हमारे कनेक्शन किन लोगों से, हमारा किन कौन है, हमारा रिलेशन किन लोगों से है, ये सारे चीज़ें ही Ethnicity का मेन कारण होता है। यही चीज़ हमें कंटिन्यू कर, करता है। हमारा जो आजकल का इंडस्ट्रियल मास सोसाइटी है, वहाँ पर भी ये चीज़ हमें देखने को मिलती है। हमें हर जगह पर ये बायोलॉजी के बेसिस पर ही Ethnicity का मोबिलाइज होते हुए हम देखते हैं। अब देखते हैं इंस्ट्रूमेंटलिस्ट अप्रोच, ये लोग क्या कहते हैं। इंस्ट्रूमेंटलिस्ट अप्रोच जो है वो लोग कहते हैं कि नहीं, हमारा बायोलॉजी मेन फैक्टर नहीं है, हमारा मेन फैक्टर है जो लोग इंटरेक्शन करते हैं। People can change membership and move from one ethnic group to another. Instrumental के हिसाब से कोई भी इंसान एक Ethnic group से चेंज करके, उनका मेंबरशिप चेंज करके वो दूसरे Ethnic group को ज्वाइन कर सकता है। ये कैसे होता है, वो लोग कहते थे, मेनली पॉल ब्रास कहते हैं कि वो लोग अपना Ethnicity चेंज करते हैं सर्कमस्टेंसेस के, मतलब उनका आसपास का जो सिचुएशन हो रहा है उसके बेसिस पे, सर्कमस्टेंसेस के बेसिस पे वो लोग चेंज करते हैं। या फिर मेनली हमारा जो पॉलिटिकल एलाइट्स के वजह से जो मैनिपुलेशन होता है उसकी वजह से भी हमारा Ethnicity चेंज होता है। Ethnicity उनके हिसाब से फिक्स नहीं है, Ethnicity हम लेते हैं, हम अपने हिसाब से चेंज करते हैं।
एक ग्रुप से हम दूसरे ग्रुप में जाते हैं। ये सारे चीज़ें मेनली हमारा सर्कमस्टेंसेस और हमारा जो पॉलिटिकल सिचुएशन है, पॉलिटिकल एलाइट्स जो है, उनके मैनिपुलेशन की वजह से ही हमारा Ethnicity इस तरीके से चेंज होता है। तो अगर हमें याद रखना है, पहला था हमारा प्रीमोर्डियलिस्ट अप्रोच, जो लोग कहते थे कि बायोलॉजी ही हमारा मेन फैक्टर है इन सारे चीज़ों के लिए। और दूसरी तरफ इंस्ट्रूमेंटलिस्ट क्या कह रहे हैं कि नहीं, मेन चीज़ चीज़ ही है कि कोई भी इंसान अपने मेंबरशिप चेंज कर कर सकता है Ethnicity का, एक ग्रुप से दूसरे ग्रुप जा सकता है। ये बेस करेगा अपने सर्कमस्टेंसेस पे या फिर पॉलिटिकल सिचुएशन पर। पॉल ब्रास और बार्थ और पॉल ब्रास, ये दोनों मेन प्रोपाउंडर है इंस्ट्रूमेंटलिस्ट अप्रोच का। उनको सिचुएशनलिस्ट पर्सपेक्टिव भी कहा जाता है, सिचुएशनलिस्ट अप्रोच भी कहा जाता है इस चीज़ को। यहाँ पर सिचुएशन के बेसिस पे एथनिक बाउंड्री, मतलब कोई भी Ethnic group जो होगा उसका बाउंड्री डिसाइड किया जाता है। सिचुएशन अगर चेंज हो जाए तो वो बाउंड्री को भी चेंज कर दिया जाएगा, इसलिए इस चीज़ को इंस्ट्रूमेंटलिस्ट अप्रोच भी कहा जाता है या फिर सिचुएशनलिस्ट अप्रोच भी कहा जाता है। बार्थ के हिसाब से ethnic groups are categories of ascription and identification by the actors themselves. मतलब Ethnic group एक ऐसा ग्रुप है जो एस्क्रिप्शन मतलब पहले से भी हो सकता है या फिर वो एक्टर जो आइडेंटिफाई करेगा खुद को उस सिचुएशन में, उसके वजह से भी हो सकता है। अब बार्थ का जो मॉडल है, बार्थ का जो मॉडल है उसमें क्या-क्या मेन फीचर्स है। बार्थ का मेन जो फीचर्स है, पहला है analysis of ethnicity begins by understanding the situation held by the social actor. मतलब सोशल एक्टर जो भी इंसान होगा उसका जो अंडरस्टैंडिंग होगा Ethnicity के ऊपर, उसी के बेसिस पर ही हमारा Ethnicity का एनालिसिस स्टार्ट होगा। हमारा स्टार्ट ही होगा वो सोशल एक्टर का जो सिचुएशन, अंडरस्टैंडिंग जो है सिचुएशन का, उसके बेसिस पर स्टार्ट होगा। फिर focus of attention then becomes the maintenance of ethnic boundary. जो भी उसका एथनिक बाउंड्री होगा, जिस बाउंड्री से वो बिलोंग कर रहा है, वो मेंटेन करना उसका मेन फोकस होगा। उसका काम ही होगा वो उस Ethnicity को उस कायम रखे, उस बाउंड्री को मेंटेन रखे। फिर notion of ascription both by members of the groups in question and those outside the group. मतलब जो भी एस्क्रिप्शन का क्वेश्चन होगा वो Ethnicity ग्रुप में जो लोग बिलोंग कर रहे हैं उनके ऊपर भी होगा, और जो लोग बाहर है, क्यों बाहर है, उन पर भी वो क्वेश्चन आएगा। अगर कोई भी इंसान एक ग्रुप से बिलोंग कर रहा है, क्यों बिलोंग कर रहा है, ये क्वेश्चन होगा, और उसके बाद जो बाहर है वो लोग बाहर क्यों है, ये भी एक क्वेश्चन होगा। इसीलिए Ethnicity इज़ नॉट फिक्स्ड, इसलिए Ethnicity फिक्स्ड नहीं होता है। Ethnicity सिचुएशनली डिफाइंड है, मतलब सिचुएशनली इसका चेंजेस होता रहता है, क्योंकि एथनिक बाउंड्री को हम डायरेक्टली डिफाइन नहीं कर सकते। Ecological issues are particularly influenced in determining ethnic identity. मतलब इकोलॉजिकल जो भी इश्यूज है, हमारा आसपास का जो इशू है, इकोलॉजिकल इश्यूज ही हमें डिफाइन करेगा कि हमारा एथनिक आइडेंटिटी किस तरीके का होगा। फिर देखते हैं हमारा कंस्ट्रक्टिविस्ट अप्रोच। कंस्ट्रक्टिविस्ट अप्रोच में क्या होता है? कंस्ट्रक्टिविस्ट अप्रोच को हम मेनली पोस्ट मॉडर्निज्म में देखते हैं। पोस्ट मॉडर्निज्म जो है हमारा मॉडर्निज्म के बाद जो लोग आए हैं पोस्ट मॉडर्निस्ट, उनका जो अप्रोच है उसको कहा जाता है पोस्ट मॉडर्निज्म। पोस्ट मॉडर्निज्म में ही हम कंस्ट्रक्टिविस्ट अप्रोच देखते हैं। इस मॉडल का क्या कहना है? इसके हिसाब से हमारा जो सोसाइटी है, ये जो Ethnicity है, ये कॉन्स्ट्रक्ट किया जाता है, मतलब ये तैयार किया जाता है, ये पहले से नहीं होता है, इसको तैयार किया जाता है, इसको एक्सपीरियंस किया जाता है, इसको लर्न किया जाता है, इसको डेली के बेसिस पे इसको करते हुए लर्न एंड डू के हिसाब से इसको हम एक्सपीरियंस करते हैं। ये ऐसा नहीं है कि हमें पहले से ही मिलेगा या फिर हमारे पास ये पहले से ही होगा। इसको हम रोज़ एक्सपीरियंस करते हैं, रोज़ सीखते हैं इसको। इसके हिसाब से they construct ongoing sense of themselves and an understanding of their fellows. Jenkin ने कहा था कि उनका जो भी कंस्ट्रक्शन है, Ethnicity का कंस्ट्रक्ट मतलब तैयार होगा, वो उनका ऑनगोइंग सेंस मतलब उनका जो भी सेंस होगा उसके हिसाब से ही उनका Ethnicity तैयार होगा। अगर उनका सेंस उस हिसाब से नहीं है तो उनमें Ethnicity का कंस्ट्रक्शन नहीं होगा। ये बहुत ही एक इम्पॉर्टेंट अप्रोच है, मतलब यहाँ पर इम्पोर्टेंस दिया गया है किसी भी इंसान का अपने सेंस के ऊपर, वो किस तरीके से सोचता है, वो किस तरीके से उस चीज़ को, Ethnicity को एक्सेप्ट कर रहा है। जेनकिन इस चीज़ को बहुत ज़्यादा एम्फासाइज करते हैं। अब देखते हैं जेनकिंस का मॉडल क्या है। जेनकिन का जो मॉडल है, मॉडल में मेनली जो पॉइंट्स है ये हम डिस्कस करेंगे।
जेनकिन के हिसाब से ethnicity is about cultural differentiation, मतलब हम जब भी कल्चरल डिफरेंस होगा तभी हमारा Ethnicity तैयार होगा। Ethnicity कल्चरल डिफरेंशिएशन के वजह से ही अच्छी तरीके से तैयार होता है, क्योंकि ये एक कंस्ट्रक्टिविस्ट मॉडल के प्रोपाउंडर है। उनके हिसाब से सब कुछ कंस्ट्रक्टिव होगा, तैयारी होगा। अगर दो कल्चर में डिफरेंशिएशन होगा तभी कोई नया चीज़ तैयार होगा, Ethnicity तैयार होगा। फिर उन्होंने बताया था कि ethnicity is centrally concerned with culture shared meanings, मतलब जब भी कोई कल्चरली शेयर्ड मीनिंग होगा, दो कल्चर में अगर कोई चीज़ शेयर होगा तभी Ethnicity कंस्ट्रक्ट होगा होगा Ethnicity तैयार होगा। अगर कोई दो कल्चर के बीच में कोई चीज़ शेयर नहीं हो रहा है तो वहाँ पर Ethnicity तैयार नहीं होगा। उन्होंने कहा था कि ethnicity is no more fixed और अनचेंजिंग। ये फिक्स्ड नहीं है, ये अनचेंजिंग नहीं है, ये बहुत ज़्यादा चेंज होता है। यहाँ पर फिक्स्ड बोलकर कोई चीज़ है ही नहीं, क्योंकि ये कंस्ट्रक्ट किया जाता है। जेनकिंस ने फिर बताया था ethnicity as a social identity is collective and individual, मतलब सोशल आइडेंटिटी Ethnicity के बेसिस पे जो इंसानों की सोशल आइडेंटिटी तैयार होता है वो कलेक्टिव भी होता है और इंडिविजुअल भी होता है। मतलब ये लोगों के इकट्ठा होकर भी तैयार होता है Ethnicity, और किसी एक पर्सन का अपना एक आइडेंटिटी होता है, इसके बेसिस पे भी उसका Ethnicity तैयार हो सकता है। यहाँ पर जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है वो है externalized in social interaction and internalized in personal identification. मतलब जब भी ये सोशल इंटरेक्शन, लोगों के साथ इंटरेक्शन होता है तब Ethnicity तैयार होता है एक्सटर्नलाइज्ड हिसाब से, मतलब दूसरों के हिसाब से तैयार होता है। और जब भी हम पर्सनल आइडेंटिफिकेशन, मतलब खुद से खुद बातें करते हैं, खुद को समझने की कोशिश करते हैं, तब भी हमारा Ethnicity तैयार होता है कि मैं कौन सी ग्रुप से बिलोंग कर रहा हूँ, मेरा काम क्या है इस ग्रुप में, वो लोग मुझे एक्सेप्ट कर रहे हैं कि नहीं कर रहे, ये हो जाएगा पर्सनल आइडेंटिफिकेशन। इंटरनलाइज्ड तरीके से तैयार होगा पर्सनल आइडेंटिफिकेशन। इसका मतलब Ethnicity सोशल इंटरेक्शन से भी तैयार होता है और पर्सनल आइडेंटिफिकेशन से भी तैयार होता है। अगर आपको आज का क्लास अच्छा लगा हो तो Like और सब्सक्राइब कर देना और दोस्तों में शेयर कर देना, क्योंकि शेयरिंग इज़ केयरिंग। मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक स्वस्थ रहिए और लोगों में प्यार बांटते रहिए। जय हिंद।